पुमीर हना फ्रेंड्स करें है कि हैंज हं बनाएंगे आटे के सकर पारे एंपहें हेंडी होता है मैं को सिश करती हूं कि जहां में में इता कि जगें आटे के सकर पारे हमने लिया है चार कप पाटा और उसमें हम डालेंगे एक कफ घी और हम इसका मोयन लगाएंगे इसको अच्छे से मस लेंगे जब घी मिल जाए तो हम इसमें हलका गरम पानी मिलाके इसको गूत लेंगे और इसका एक सोफ्ट डो बना लेंगे एक हम इसका सोफ्ट डो बनाके अच्छे से मसल लेंगे इसको जब इसका सोफ्ट डो बन जाए तो हम इसको गीले कपड़े से ढखके और आधा घंटे के लिए रख देंगे जेंगे अब आधा घंटे बाद हम इसको तोड़ा तोड़ के गुछ बनाके अब हम इसको बेलेंगे अब हम इसको बेल लेंगे पूरि थोड़ी मोती बेल लेंगे और अब हम इसको चाकु से काट लेंगे हम इसके स्क्वायर में पीस काटेंगे अब यह कट जाएं तो हम इसको अब डीफ फ्राई करेंगे हम मीडियम गैस पर डीफ फ्राई करेंगे थाकि यह क्रंची हो जाएं और अंदर तक सिख जाएं अब यह जब हलके से ब्राउन हो जाएं तो हम इनको उतार लेंगे और उसको एक साइड रख देंगे अब हम इसकी चाचनी बनाएंगे अब हम एक कड़ाई में एक कटोरी चीनी और आधाव कटोरी पानी लेके उसके चाचनी बनाएंगे अब यह चाचनी में चीनी का दाना जब पूरा घुल जाए चाचनी बन जाए इसकी तो हम इसमें अपने शकर पारे डाल देंगे अब हम गैस बंद कर देंगे और हम लगातार इसको चलाते रहेंगे ताकि यह आपस में जिब्टे ना आप हम इनको लगातार इनको पलटते रहेंगे धीरे धीरे जब तक यह ठनडे नहीं हो जाते अब हमारे सक्करपारे तयार हैं आप इनको काफी दिन तक कोई ये कंटेनर में भरके रख सकते हैं ये हपतों तक खराब नहीं होते अब ये हमारे सक्करपारे रेडी है ये थी आटे के सक्करपारे की रेसिपी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें शेयर करें औ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें. Thank you.